दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखा होगा, जिसका साइज़ है चालीस बाई पचास। बहुत ही बेहतरीन प्लान बना है और जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं बारी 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 से। इसका ग्राउंड फ्लोर, फ़र्स्ट फ्लोर मैंने डिज़ाइन किया है और बहुत ही बेहतरीन लुक दिया है। यहाँ पर अगर आप ग्रामीण या शहरी क्षेत्र कहीं पर भी ऐसा घर बनवाते हैं तो एक कोठी या विला टाइप का बोल सकते हैं, जो कि एक हम बात करें ओल्ड जैसे पहले महल टाइप के बनते तो उस टाइप का यहाँ पर लुक मैंने दिया है, स्टाइलिश लुक है, जो अगर आप गाँव बनवाते तो बहुत ही बेहतरीन होगा और शहर में अगर आपके पास पर्याप्त जगह है तो वहाँ पर भी बनवाकर एक बेहतरीन सा लुक अपने मकान को दे सकते हैं। तो इसी चालीस बाई पचास को आज हम डिस्कस करेंगे स्टेप बाय स्टेप, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश ज़रूर करना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लें, साथ सब बेल आइकन दबा दें, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। और मैंने दोस्तों एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, अगर आप किसी भी टाइप का घर का नक्शा बनवाना चाहते हैं, स्कूल का डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे वहाँ पर कांटेक्ट करें, लेकिन केवल पेड यूज़र ही कांटेक्ट करें, क्योंकि वो हमारी पेड सर्विस है, वहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस देना होता है। इसके बाद मैं आपसे प्लानिंग करता हूँ, लेकिन वहाँ पर मैं आपसे बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आप जो भी चाहेंगे वैसा घर डिज़ाइन करके देता हूँ। तो आप हमारी पेड सर्विस का एक बार इस्तेमाल ज़रूर करें, केवल इंक्वायरी के लिए कॉल बिल्कुल ना करें। तो चलो आज का जो प्लान है चालीस बाई पचास का, उसको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले इसका ग्राउंड फ्लोर मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है। आप जैसे फ्रंट से ऊपर जाएंगे दो पिलर आपको मिल जाते हैं, देखिए पोल या पिलर नहीं बोल सकते हैं, जो कि स्टाइलिश डिज़ाइनदार पिलर बनाए हुए इसके ऊपर। और इसके बाद ये एरिया लगभग बारह से तेरह फीट आपका यहाँ पर मिल जाता है और जो आप कार पार्किंग वगैरह भी कर सकते हैं। साइड में ये ग्रीन एरिया आप देख पा रहे होंगे, पार्किंग का स्पेस है। और आप जैसे यहाँ से जाते हैं तो आप देख पाते हैं कि यहाँ पर आपको ये मेन डोर इसका मिल जाता है और मेन डोर से एंट्री करेंगे, ये दो विंडो मिलती है जिसके ऊपर आपको लुक भी देखने को मिलता है। जैसे मेन डोर से आप एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आप आ जाते हैं पीछे वाले हॉल में। ये देखिएगा यहाँ पर चार बेडरूम है, देखिए चार बेडरूम है और आपका ये दो लेट एंड बाथ कंबाइंड है, ये आपका किचन है, ये स्टेयर्स है। यहाँ पर मैंने डोर वगैरह नहीं लगाया है, उसका रीज़न ये है कि बहुत से लोग अगर जगह आस आपके पास ज़्यादा है तो आप दो से तीन फीट आसपास छोड़ सकते हैं, तो वहाँ पर भी आप अपना विंडो वगैरह लगा सकते हैं। इस रूम की बात करें तो आप यहाँ से डोर दे सकते हैं, इस रूम के लिए बात करें तो यहाँ से डोर सक, दे सकते हैं। ये लेट एंड बाथ है, यहाँ से दो लेट एंड बाथ बनाए क्योंकि बड़ा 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 घर है दोस्तों, तो आप यहाँ पर भी विंडो सॉरी डोर दे सकते हैं और यहाँ पर भी, दोनों के लिए अलग अलग सेपरेट डोर, इसके लिए भी अलग अलग डोर। आपका ये किचन एरिया है, यहाँ पर भी डोर देख सकते हैं। ये फ्रंट का जो आपका रूम है, यहाँ पर भी आप अंदर से अपना डोर और विंडो एक एक दे सकते हैं। फ्रंट से तो फिलहाल मैंने दिया ही है, तो आपका ये पूरा सेपरेट हो जाता है। अगर ये आपका सिर्फ ओपन है जिसमें आपका कार पार्किंग, अपना ग्रीन एरिया या ग्राउंड एरिया बोल सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये सारा डिजाइनिंग दोस्तों पूरा इसमें फर्स्ट फ्लोर भी है। अभी आप देखिएगा पीछे वाला एरिया सेम है, आप जो देख पा रहे हैं वही चारों रूम, वही लेट एंड बाथ, किचन वगैरह सब कुछ आपको वही मिलता है। सिर्फ आपका जो ये डिजाइनिंग का एरिया, ये देखिएगा डिजाइनिंग मैंने किया है, ये आप पूरा डिजाइनिंग से ही इस घर के लुक को एक बेहतरीन लुक मिलता है। और ये पिलर मैंने एक साथ बनाए हैं, लगभग सत्रह से अठारह फीट के ऊंचे हैं। और ये डिजाइनिंग का लुक है, इस पर मैंने छत भी बनाया है, ये देखिएगा चारों तरफ बाउंड्री नहीं दी है। तो मेन डिजाइन इसकी ये थी। अब देखिएगा मैं बता दूं, ये जो मेन डोर है उसके आगे मैंने बालकनी दी है, इस डोर के आगे बालकनी दी है और इस विंडो के आगे भी बालकनी दी है। आप इस विंडो को ऐसा लगवाएं जो गेट की तरह यूज होता हो, गेट भी खुल जाए, जैसे आप अपनी बालकनी में आ सकें, यहाँ पर भी आ सकें। और ये आपके डोर की बालकनी है, अलग-अलग एक साथ मैंने बालकनी यहाँ मैंने नहीं दी है। ये दोस्तों डिजाइनिंग के पार्ट हैं जो आप रिंग सा देख रहे होंगे ये सारा। तो चालीस बाई पचास में ये बेहतरीन सा लुक आपके सामने बनकर रेडी हो जाता है। तो ये पूरा मॉडल था चालीस बाई पचास का, जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करके बताएं। अच्छा वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आपने अभी तक small house plans को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। और अगर कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर मैं बात करूं दोस्तों हमारी पेड सर्विस का, तो आप हमारी पेड सर्विस का एक बार इस्तेमाल ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको एक लेटेस्ट और मॉडर्न हाउस टाइप का घर मिलता है जो कि आपके लिए बहुत ही बेहतरीन हो सकता है। तो चलो इस वीडियो को यहीं ब्रेक करेंगे। अगर आपने अभी हमारे और वीडियो नहीं वॉच करे तो ज़रूर कर लें। Thanks for watching.